हेलो स्टुटेंट्स विटा आज़े अपना फोर्थ वीडियो लेकर आए है जिसमें आप कोशिन आंसर देखेंगे तो चलिए देखते हैं स्टार्ट करते हैं बुक में आप कोशिन नंबर बन देखिए कोशिन नंबर बन हें पथिक चितोर क्यों जाना चाहता है आए है आंसर देखेंगे कोशिन नंबर सिकेट है पथिक कभी के प्रश्निका क्या उत्तर देता है आंसर देखेंगे क्योंके पधि कभी से कहता है मुझे किसी तीत इस्थान जाने की लांसा नहीं है मैं तो बीरों की नगदी तीत लांच तोड़ देना जाता हूं थर्ड कोशन है कभी क्यों कहता है क्या अपना पच आए भूल आंसर है तो अभी सभ्यासी को पूझा निस्थानों के साथ देख्टर भी कहता है कि इस मार उपर तो कोई भी तेज नहीं है यह सभ्यासी क्या तो अपनी मस्ती पे अपना मार को भूलाएगो अब कोशन नमबर फूर के स्टार्ट करते है बड़ा कोशन नमबर होड है रस्तित कविता को वीरों की पूझा नाम क्यों दिया गया है आंसर देखिए कभी ने देश में इसर्थ करने माले बीरों की पती शर्दा को अभिव्यक्त करने के लिए देश तीथों से अधिक ओड़नाई चितार की भूली को बताया है शरीदों के प्रति आतर खाओं को अभिड्यक्त करने के लिए इस कविता को दियों की पूचा ना दिया गया है Q5 है कभी ने चितौर की किन विशेष्टा का उलेग किया है Q5 है आंसर है कभी चितौर की विशेष्टा का उलेग करते हैं कि चितौर दाच अपने अचा दूर्भ पर शत्रों के आख़ड़ की आराज है सुनकर जोश से घर गया था शत्रों का उसामला करने के लिए जवानों की तोड़ी तलवारे लेकर निगल पड़ती थी और जहां सतित्व की रक्षा के लिए अपनी मान मर्यादा की खादिर माताओं एवं पहनों ने स्वैम को स्वैम को अगनी को समर्पित कर दिया था यह है मिटा आंसर नमबर फिफ्ट अब कोशन नमबर सिक्स देखते है चित्व को वीरों की खुमी क्यों कहा जाता है आंसर है चित्व की इस्विव तुमारा अपने सतित्व की रक्षा के लिए अपने प्राणों का त्यार कर देना बच्चों और जमानों का अपनी मात्र भूमी के लिए अपने प्राणों का पलिनार कर देने के कारण ही चित्वों को बीरों की भूमी कहा जाता है आज के इस वीडियो से हमारा चैप्र कंप्लीट हो जाता है आप लोग एक्सराइस बुक में फिल करेंगे और फियर में बर्ड मीनी आठ लाइन की कविता प्लस कोशन अंतर करेंगे जो की कॉपी में चिक होगा जिन बच्चों ने बुक्स नहीं लिए इस पूमी में आके बुक्स बच्चस कर लीजी आज के इस वीडियो में इतना ही बाए